भारतिय सेना के लिए किस नहर काम क्षेत्र चुनवती की दीवार बना खडा था इच्छो गिल नहर का मोर्चाम भारतिय सेना के लिए चुनवती की दीवार बना खडा था इच्छोगिल नहर को तोड़ने के लिए कौन तैयार थे इच्छोगिल नहर तोड़ने के लिए भारती य सेना तैयार थे मेजर ने किसकी परवा नहीं करते हुए मोर्चा कों संभाला मेजर ने यावुदर परिवे यन्नु माडदे तन्न गुम्पन्नु सैन्यवन्नु संभालिशिदनु वन्त मेजर ने मौत की परवाह नहीं करते हुए मोर्चा कों संभाला मेजर नु साविन परिवे यन्नु माडदे तन्न सैन्यद तुकडियन्नु संभालिशिदनु अधिकारियों से क्या कहा? मेजर नुम अधिकारी गळिगे ये नुहेलि दनू. मेजर ने अधिकारियों से कहा, हाँ है मेरी मात तक संदेश पहुंच देना, तुमारे बेटे ने गोलिया सीने पर खाई है, पेट पीट पर नहीं. मेजर नुम अधिकारी गळिगे हेलिदाम, आँ होदू, नन्न तायिगे हेलिरीम, निन्न मगां, गुंडुगलनू, गुंडुगलिगें, एदे योड्डी तिन्दा, बेन्नु तोरिसलिल्ला, अन्त, अंधरें, अष्टोंदू, आत्म विश्वास दिन्द धैरे दिन्द हो psonराटिधा, वैरिगलिगें बेन्नु तोरिसी एडियागि उगलिल्ला, धैरे दिन्द शौरे दिन्द वैरिगान्नू एदिरिस्सिदा, वैरिगलिगुण्डिगें एदे योड्डिदानुदनू, मेजर अधिकारिकण्यगें तन्न तायि गेति विस्लिलिक्तस, मेजर आशाराम तैगी ने मात्र भूमी की रक्षा में किसकी बाजी लगादी? मेजर आशाराम तैगी ने मात्र भूमी की रक्षा में प्राणों की बाजी लगा दी अंदरे मेजर आशाराम तैगी वरू मात्र भूमी रक्षन गागी प्राण वन्ने पणवा गिट्रू मेजर आशाराम तैगी ने किसे दिये हुए वचनों काम पालन किया मेजर आशाराम तैगी ने मा के दिये हुए वचनों काम पालन किया अंदरे मेजर आशाराम त्यागिये वरूं तन्न ताईगे कोटन्था वचनवन्नूं पालिसी दरोवन्ता दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिये सैनिकों कों तुरंत वापस आने का आदेश अचानक क्यूं दिया गया सन 1965 में चारो तरफ शांती का वातावन फैला हुआ था अचानक वातावन बदल गया भारत पर दुश्मनों ने हमला कर दिया जिससे चुटिया बिताने गये सैनिकों को तुरंत वापस आने का आदेश दिया गया सैनिकरिगें तक्षण वापस बरवन्ते एके आदेश वन्नूं आचानक कागी नीडल आयित्तु अधरें आचानक तक्षण इदक्षण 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 वातावन दल्ली बदलावने आयित्तु बारत नंद मेलें वैरिगळुं आक्रम्न वुन्न माड़िदुं आदक्षण वापस बरवन्तें शैने दिन्द आदेश वन्नू नीडल आयित्तु युद्ध भूमी जाने से पहले मेजर ने जब मा को प्रणाम किया तब दोनों की स्थिति कैसी थी युद्ध भूमी को जानते हुए मेजर ने जब मा को प्रणाम किया तो सिर पर हात रख आशिर्वात देते हुए मा ने कहां बेटे इस समय राश्र रक्षा ही प्रतेक भारतिय का सबसे बड़ा करतवे है जावो और द्रडता से अपने करतवे का पालन करो मेजर का गलाम रूद गया और मात्र भूमी का स्मरण हो गया युद्ध भूमी अमन्नु ओगोव किन्त मुँँचे मेजर नुम तायगे नमस्कार माडिस दागा इब्बर परिस्तिती एगित्तु अन्त प्रस्ने किले दारे युद्ध भूमी के ओगोव किन्त मुँचे मेजर नुम तायगे पाधकोंद मुट्टी नमस्कारसी आशिर्वादवन तकेदु कोळताने आगां ताय मगनिकें राष्टरक्षे इन्न माडवदूं प्रत्योप भारतियन कर्तव्य अत्यांत दोड़ कर्तव्य आदरिंद होगीं नीनुम ध्रडत इन्दम खंडित वागीं निन्न कर्तव्य उन्न माडवद अन्त एवत अलें अवागां मेजर न गंटलुम तुम्बिबंदुम गदगदित नागत तनें युदभूमी को जाते हुए पुत्र के सिर पर हाथ रखकर माने क्या आशिरवाद दे युदभूमी को जाते हुए पुत्र के सिर पर हाथ रखकर आशिरवाद देते हुए माने कहां बेटे इस समय प्रत्तेक भारतिय को राष्ट रक्षा करनी ही सबसे बड़ा कर्तवे है जावों अवर द्रडुस्ता से अपने कर्तवे का पालन करो याद रहे भारतिय परंपराम सीने पर गोली खाने की है पीट पर नहीं इदुम स्वल्पक कलेद उत्तर दंते इदें इदरली मुख्येंदरे बातिय परंपरे गुंडुगलिकें यदे योड्डोवदू बेन्नु तोरिसी होगुवदल्ला अन्वदन्नू मेजर नताई आशिरवाद माड़ी मेजर निगें युद्ध भूमिके होग वागं धेले इद्रवनो विशेदं प्रस्तापं इद्रली दें अम्रुद्सर के आस्पताल में मेजर के अंतिम शब्द क्या थे? अम्रुद्सर के आस्पताल में मेजर के अंतिम शब्द है याँ है मेरी मा तक संदेश पहुंचा देनाम तुमारे बेटे ने गोलियाम सीने पर खाई है पीट पर नहीं अम्रुत सरद आस्पत्रेल्ली मेजर्न कोनेय शब्द यावुदित्तु वंत अम्रुत सरद आस्पत्रेल्ली मेजर्न कोनेय शब्द यावुदित्तु वंत अम्रुत सरद आस्पत्रेल्ली मेजर्न कोनेय शब्द यावुदित्तु वंत कार्य आसान नहीं है फिर भी मेजर्ने मोर्चा को संभाल लिया धीरे धीरे आगे बढ़ने लगा और देश बक्ती का जोस से उन्होंने दुश्मन के सारे टेंकों को ध्वस्त कर विजेश्री को गले लगा कर ही दम लिया कि अिर्ण देश्ट विप्वस्त कर दोर्ट आसान में लिया खावुद्ट विगा उन्होंने लिया तो थार इदनी रूंद अप्या